तो दोस्तों 10 अक्टूबर के लिए आप सब तैयार होंगे। 10 अक्टूबर को प्रीलिम्स एग्जामिनेशन है UPSC का। तो मैं आपसे कुछ छोटी छोटी टिप्स शेयर करने जा रहा हूं जो कि आपको 10 अक्टूबर को एग्जामिनेशन डे में आपको काम आ सकती हैं। तो सबसे पहले तो जब आप सुबह सो के उठेंगे तो थोड़ा सा आपको वार्म अप जरूर करना चाहिए। देखिए, बॉडी में ब्लड फ्लो एक इंपॉर्टेंट प्रक्रिया होती है और जैसे आपकी बॉडी थोड़ा रिजिड, थोड़ा स्टिफ महसूस करती है सुबह सुबह, उसी तरह ब्रेन भी उतना एक्टिविटी लेवल उसका नहीं होता है। तो थोड़ा सा वार्म अप करेंगे, सिंपल स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस सफिशिएंट होंगी। इससे आपके ब्रेन में ब्लड सप्लाई रेगुलर हो जाएगी और ज्यादा नहीं, सिंपल लॉन्ग ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस करिएगा, उससे ऑक्सीजन लेवल बॉडी में बढ़ेगा और ये आपका माइंड एक्टिवेट करेगा, ताकि एग्जामिनेशन में आपको ये ना लगे कि माहौल नहीं बन पा रहा है, करना चाह रहे हैं लेकिन जवाब नहीं दिमाग में आ रहा है। दूसरा है कि एग्जाम लोकेशन पे जल्दी पहुंचिएगा, अपने आप को कंफर्टेबल कर लीजिएगा, आराम से वहां पे एडजस्ट कर लीजिएगा स्टार्ट ऑफ द एग्जाम के पहले। तो दोस्तों, प्रीलिम्स में मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि तीन तरह के क्वेश्चंस आपको, तीन कैटेगरी, तीन श्रेणी क्वेश्चंस की मिलेंगी। पहला होगा कैटेगरी ए, जो कि बहुत इजी होगा, आप पढ़ते ही उसका आंसर आपको मालूम होगा, सिंपल क्वेश्चंस होंगे। दूसरी कैटेगरी होगी कैटेगरी बी। कैटेगरी बी ऐसी होगी जो आपको पढ़ के लगेगा कि आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप कर लेंगे, लेकिन तुरंत आपको नहीं मालूम है, थोड़ा सा सॉल्व करना पड़ेगा, थोड़ा सोचना पड़ेगा। तीसरी कैटेगरी होगी सी कैटेगरी। ये दोस्तों ऐसे क्वेश्चंस होंगे जिसके बारे में आपको कोई आइडिया नहीं है, बहुत टफ होंगे, इसके बारे में आप कुछ नहीं जानते हैं। तो इन तीन कैटेगरी को कैसे टैकल करना है ये मैं आपको बताने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले तो दोस्तों आपको पूरा क्वेश्चन पेपर फर्स्ट रीडिंग में पढ़ना चाहिए। ये बिल्कुल भी मत करिएगा कि आप पढ़ रहे हैं फिर किसी क्वेश्चन में अटक जा रहे हैं और बहुत समय किसी क्वेश्चन में दे दिया, ये वाली गलती आप कभी मत करिएगा क्योंकि ये बहुत ही फेटल आपके लिए हो सकता है। पहली रीडिंग में अगर आपको जितने भी क्वेश्चंस हैं उतने आपको पढ़ने ही होंगे। और अब जब पहली रीडिंग में आप सारे क्वेश्चंस पढ़ रहे हैं तो उसमें जो कैटेगरी ए के क्वेश्चंस हैं उनको आप अटेम्प्ट करते जाइए। जो सबसे आसान क्वेश्चन लग रहे हैं, जो तुरंत आपसे हो रहे हैं, वो आप पहली रीडिंग में अटेम्प्ट करते जाइए। पहली रीडिंग में आपको पेपर का फील आ जाएगा, एक पता चल जाएगा कि पेपर कैसा है। उसके बाद जब पहली रीडिंग में आप आगे बढ़ रहे होंगे तो आप कैटेगरी बी क्वेश्चंस को मार्क कर दीजिएगा। ये वो क्वेश्चंस होंगे जिसमें आपको लगेगा कि हाँ थोड़ा सा समय देने पे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, थोड़ा दिमाग लगाना होगा, हो सकता है एक दो ऑप्शंस को एलिमिनेट करना होगा। तो ये क्वेश्चंस अगर आप मार्क कर देंगे, लेकिन किसी भी क्वेश्चन में कैटेगरी बी के क्वेश्चन में भी फंसना नहीं है, टाइम बहुत ज्यादा नहीं देना है। पहली रीडिंग सिर्फ उन क्वेश्चंस को सॉल्व करना है जिसमें आप श्योर शॉट हैं और थोड़ा भी दिमाग लगाना है कैटेगरी बी क्वेश्चंस, तो उसको आप सेकंड रीडिंग के लिए बचा के रखिएगा, आगे बढ़ जाइएगा, मार्क कर दीजिएगा कि हाँ इस क्वेश्चन पे लौट के आना है।
दोस्तों, पहली ही रीडिंग में आप कैटेगरी सी क्वेश्चंस भी आपको मिलेंगे। जब आप पहली रीडिंग क्वेश्चन पेपर की कर रहे होंगे तो उसमें कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसके बारे में आपको कोई आइडिया नहीं है। इन क्वेश्चंस को आप एक दूसरे तरीके के मार्क, जैसे मैं सर्कल कर देता था, उस क्वेश्चन नंबर को सर्कल कर देता था कि ये क्वेश्चन तो बहुत टिपिकल है और इसको अटेम्प्ट करना मुश्किल है। तो अब जब आप सेकंड रीडिंग कर रहे होंगे तो इन क्वेश्चंस को मत पढ़िएगा दोबारा, जिस पे आपने सर्कल कर रखा है, जो तीसरी कैटेगरी के टफ कैटेगरी के क्वेश्चंस हैं, इसको आप मत पढ़िएगा सेकंड रीडिंग में। तो दोस्तों, फर्स्ट रीडिंग में आपने जो सिंपल क्वेश्चंस हैं वो सारे कर लिए, सारे क्वेश्चंस पढ़ लिए। अब सेकंड रीडिंग में आप सिर्फ कैटेगरी बी का, जो आपने जैसे मैं टिक मार्क लगा देता था, कैटेगरी बी के लिए टिक मार्क और कैटेगरी सी के लिए सर्कल। सेकंड रीडिंग में आप कैटेगरी बी के क्वेश्चंस को ही सॉल्व कीजिएगा, जिसमें आप श्योर हैं कि थोड़ा सा समय देना होगा, दो मिनट तीन मिनट देना होगा, लेकिन मैं क्वेश्चन कर लूंगा और मुझे अच्छे नंबर इसमें मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इस तरह कैटेगरी ए और कैटेगरी बी के क्वेश्चन आप सारे अटेम्प्ट करिएगा दो रीडिंग के अंदर में। इसके बाद अगर आपको टाइम बचता है तब आप कैटेगरी सी पढ़िएगा, वरना मत पढ़िएगा। पहले कैटेगरी ए और बी आपको पढ़ना है। कैटेगरी सी में आपको, क्योंकि मैंने कहा ऐसे ही क्वेश्चंस होंगे जो आपको बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होगा, तो ये बहुत टफ होंगे सॉल्व करने में, हो सकता है सॉल्व नहीं भी हो, लेकिन ध्यान रखिएगा कि कट ऑफ कभी भी हंड्रेड परसेंट नहीं होता है, कट ऑफ कम होता है। तो आपका कैटेगरी ए और कैटेगरी बी यही आपके मेन क्वेश्चंस होने जा रहे हैं जो आपको कट ऑफ से पार लगाएंगे। और आपको एक चीज ये देख लेनी है कि आपकी तैयारी इस तरह की हो, इतनी प्रैक्टिस हो कि ए और बी कैटेगरी के क्वेश्चन से आपका कट ऑफ जरूर क्लियर हो जाए। ऐसा भी नहीं हो कि आपने पूरा क्वेश्चन पढ़ लिया और आपको चार ही क्वेश्चन आ रहे हैं, तब तो फिर एग्जाम देने से कोई फायदा नहीं है। तो आपका ए और बी मेन फोर्टे होना है। सी में आपको टाइम स्पेंड नहीं करना है, और जब सेकंड रीडिंग आप करेंगे तो उसमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, दोबारा उन क्वेश्चंस को पढ़ के जिसके सॉल्व होने की संभावना नहीं है। दोस्तों, मैं ये इसलिए भी कह रहा हूं कि पहली रीडिंग में आपको पूरा पेपर जरूर पढ़ना चाहिए और सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिस पे बिल्कुल टाइम नहीं लगना है उसी पे टाइम देना चाहिए। वो इसलिए कि जब भी आप कोई जर्नी शुरू करते हैं, आप मान लीजिए कोई दौड़ में जा रहे हैं या किसी रास्ते पे सफर कर रहे हैं, तो आपको यह जानना जरूरी है कि रास्ता किस तरह का है, कहां कहां गड्ढे हैं, क्या शॉर्टकट है, कहां पे आपकी चढ़ाई है, कहां पे आपको ढलान है, और इस तरह से आप उस रास्ते को प्लान कर सकते हो। तो पहली रीडिंग आपकी ये जानने के लिए कि इसमें खतरे कहां कहां हैं, कौन से कैटेगरी सी क्वेश्चंस हैं जो कि टफ हैं और आपका टाइम खाने के लिए बैठे हैं, कौन से कैटेगरी बी क्वेश्चंस हैं जो कि थोड़ा समय लेके सॉल्व हो जाएंगे, लेकिन आप उसमें उलझ मत जाइएगा कि आपका पहले समय में ही आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाए और किसी क्वेश्चन में आप बहुत ज्यादा फंस जाएं। तो इस तरह फ्रेंड्स ये तीन कैटेगरी क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट रीडिंग में go through the entire question paper, पूरा क्वेश्चन पेपर पढ़िए और इजी क्वेश्चंस जो हैं उसको तुरंत सॉल्व कर दीजिए। और सेकंड रीडिंग में जो थोड़े से पेचीदा हैं लेकिन आपकी कैपेसिटी में है उनको सॉल्व कीजिए। और तीसरी कैटेगरी क्वेश्चन से दूर रहिए, सेकंड रीडिंग में तो पढ़ना ही नहीं है उसको, नहीं तो टाइम वेस्ट होगा। और ये वाले क्वेश्चंस ऐसे होंगे जिसमें आपको कोई भी गेसिंग नहीं करनी, नेगेटिव मार्किंग देगा। कैटेगरी बी यानी सेकेंड रीडिंग के जो संभावना है कि हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, उसमें आप इंटेलिजेंट गेस वर्क कर सकते हैं। ऑप्शंस को एलिमिनेट करने की संभावना कैटेगरी बी में है। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग प्रीलिम्स के दिन अपना अटेम्प्ट रखेंगे तो मुझे लगता है कि एक इंटेलिजेंट तरीके से इस टास्क को आप लोग सॉल्व कर पाएंगे। मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। Bye bye, all the best.